देश में इस वक्त जो महौल बन रहा है दो कम्यूनिटीज के बीच जिस तरीके के डिफरेंसेस क्रियेट हो रहे है मुझे शायद इन दोनों कम्यूनिटीज का नाम लेने की जरूरत नहीं है आप समझ गए होंगे किन की बात हो रही है दो ऐसे समुदाए जिनके बीच दूरियां बढ़ती जा रही है उनको लेकर एक मन में सवाल है और ये सवाल दोनों ही कम्यूनिटीज के लोगों से है आप अपनी सैलरी जो होती है वो कभी किसी से शेयर करते है आपके घर में रखा सोना आपके घर में रखी कोई कीमती चीज अपनी गाड़ी कोई भी ऐसी चीज अपना घर कि आपनी प्रॉपर्टी आप किसी के साथ शेयर करना चाहते है आप कोई भी ऐसी चीज जिसके वज़र से आपको फायदा मिलता है आप उसे किसी के साथ share नहीं करना चाहते हैं आप मान लीजिए किसी होटल में खाना खा रहे हैं आपके थाली में बहुत अच्छा खाना पड़ा है आपका मन करता है कि कोई दूसरा व्यक्ति आये और वो खाना खा जाए और आपको बहुत सुकून मिलेगा आप भूगे रह गए लेकिन उसका पेट भर गया आप किसी भी कीमती चीज को किसी भी important चीज को दूसरे के साथ share नहीं करना चाहते है लेकिन इस दुनिया में सबसे जरूरी सबसे important चीज हमारे लिए क्या है हमारा मजब, हमारा धर्म, हमारे लिए ईश्वर, जो हमें सब कुछ देता है हर कीमती चीज से ज़्यादा important वो हमारे लिए है और उसे हम दूसरे के साथ share करना चाहते है नहीं, नहीं, share नहीं करना चाहते है हम उसे दूसरे पर थोपना चाहते है इसे मान, यह जो मैंने माना है, इसे तू मान इसने मेरा भला किया था, यही तेरा भला करे गा यही है जो इस स्रिष्टी को चला रहा है वो जो तुम्हारे माबा आपने तुम्हें बताया था, वो गलत था जो मेरे बाब आपने मुझे बताया है, जो मेरे बड़ों ने मुझे बताया है, वही वला सही है इसे मैं आपके साथ शेर नहीं करना चाहता, इसे मैं आप पर थोपना चाहता हूं इसे मानिये, हम सब की यही प्रॉब्लम है और यही problem वास्तविक्ता में आज के समय की सबसे बड़ी problem बनती जा रही है हम अपनी चीज को, अपने धर्म को दूसरे पर थोपने में लगे हुए है और ये बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा आप कभी सोचिए, आप problem में हैं, आपको बहुत पैसे की जरूरत है वास्तविक्त हालात को समझ जाते हैं, जो समझते हैं कि यार बहुत problem में हैं, इसको मदद की जरूरत है आप ही की community के लोग, आपके रिष्टेदार आपको कितना support करते हैं? नहीं करते हैं ये बुनियादी बात है, समझ में आ जाएगी, तो हम बदल जाएगे और हम बदल जाएगे, तो देश बदल जाएगा